दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Airtel Payment Bank में अपने लिए एक जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट आप अपना मोबाइल से ही ऑनलाइन कैसे ओपन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको लाइव प्रोसेस दिखाने वाला हूँ आप किस तरह से Airtel Payment Bank में अपने लिए एक सेविंग अकाउंट यानी कि एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट किस तरह से ओपन कर सकते हो। Airtel Payment Bank आपको ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करने का फैसिलिटी देता है, जिसके जरिए आप अपना मोबाइल से ही अकाउंट ओपन कर सकती हो। साथ में घर बैठे इसी अकाउंट का आप वीडियो के वाई सी के जरिए फुल के वाई सी को भी कंप्लीट कर सकती हो। और ये जो अकाउंट है ये एक जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट है। साथ में जितने भी आप इसी अकाउंट के अंदर बैलेंस रखोगे उसमें यहाँ पर आपको अप टू सिक्स परसेंटेज का इंटरेस्ट रेट मिलेगा और आप यहाँ पर अनलिमिटेड डिपॉजिट कर सकते हो। और यहाँ पर आपको कॉन्टैक्टलेस पेमेंट देखने के लिए मिलता है, यानी कि आप यहाँ पर U P I payment method को भी इस्तेमाल कर सकते हो। अकाउंट ओपन करने के बाद आपको इंस्टेंटली वर्चुअल डेबिट कार्ड और अकाउंट नंबर मिल जाएगा, जिसके जरिए आप फोन पे, गूगल पे और पेटीएम जैसा U P I payment method wallet को भी इस्तेमाल कर सकती हो। दोस्तों Airtel Payment Bank में अकाउंट ओपन करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा और वहां पर आपको एयरटेल thanks लिख के सर्च करना है, या फिर मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक दे दूंगा, आपको इसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इसका जो डाउनलोड है वो यहाँ पर आप देख सकते हो टेन करोड़ प्लस यहाँ पर डाउनलोड हो गया है और इसका रेटिंग है फोर पॉइंट फोर स्टार है। ठीक है, तो इसको आपको इंस्टॉल करना है और एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद कुछ इस तरह सा इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आपको let's start पे क्लिक करना है, आपको अपना परमिशन यहाँ पर अलाउ करना होगा और जो भी आप mobile number Airtel payment bank account के अंदर लिंक कराना चाहते हो मोबाइल नंबर को एंटर करके सेंड ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी को यहाँ पर एंटर करना है। फिर यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप एयरटेल thanks application के अंदर लॉगिन हो जाओगे। इंटरफेस कुछ इस तरह सा देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले आपको अपना जो एप्लीकेशन में वॉलेट अकाउंट क्रिएट करना है, उसके बाद आप Airtel payment bank account create कर सकती हो। सबसे पहले तो वॉलेट अकाउंट क्रिएट करने के लिए यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डिटेल्स डाल के क्रिएट कर लेना है और बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको मोर वाला ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको सेविंग अकाउंट का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा, जैसे कि जो भी आपका आधार नंबर है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है, आपका पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है। सभी नंबर को एंटर करने के बाद टर्म्स कंडीशन को टिक करना है, then यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जिस भी आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसमें एक ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी को यहाँ पर आपको एंटर करना है। फिर यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जितनी भी आपका आधार कार्ड में डिटेल्स होता है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आपका नेम, आपका जेंडर, आपका डेट ऑफ बर्थ। फिर यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर अपना फादर नेम एंटर करना है, मदर नेम, आपका मैरिटल स्टेटस को यहाँ पर एंटर करना होता है। Then यहाँ पर अपना ईमेल I D, आपका प्रोफेशन को सिलेक्ट करना, उसके बाद आपका एनुअल इनकम को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। अगर आपका जो आधार कार्ड में एड्रेस है वही आपका कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस है तो इसको आपको यस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नॉमिनी डिटेल्स ऐड करना होता है। जो भी आप नॉमिनी अपना बैंक अकाउंट के अंदर ऐड करना चाहते हो नॉमिनी को यहाँ पर आपको एंटर करना है। नॉमिनी का डिटेल्स को यहाँ पर आपको देना होता है। फिर यहाँ पर आपको अपना नॉमिनी का एड्रेस को एंटर करना होता है। कंप्लीट एड्रेस नॉमिनी का एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद you are almost there लिख के आ जाएगा। अभी आपको अपना के वाई सी कंप्लीट कराना होगा। उसके बाद आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। सबसे पहले तो के वाई सी करने से पहले आपके पास ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको टर्म्स कंडीशन बताया जाएगा। के वाई सी करने के लिए यहाँ पर आपको शेड्यूल now पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पूछेगा कि आप अभी के वाई सी स्टार्ट करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको नाउ वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना होगा। ये रिडायरेक्ट करेगा के वाई सी करने का पेज पे, तो यहाँ पर आपको वेट करना है। उसके बाद आपका अपॉइंटमेंट कंफर्म हो गया है। अभी आपको के वाई सी स्टार्ट करने के लिए कॉल now वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह सा लोडिंग होगा, तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। कुछ आपको परमिशन मांगेगा तो उसको यहाँ पर आपको अलाउ करना होगा। उसके बाद जो भी एजेंट होगा के वाई सी करने के लिए Airtel Payment Bank का, वो आपके साथ कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है और कनेक्ट होने के बाद आपको अपना के वाई सी प्रोसेस को कंप्लीट करना है। जैसे कि आप देख सकते हो वीडियो के ऐसे के दौरान यहाँ पर जो भी एजेंट होगा वो कनेक्ट हो गया है हमारे साथ। आपको अपना ओरिजिनल पैन कार्ड दिखाना है, आपको अपना एक सेल्फी देना होगा, लाइव फोटो, और वो पूछेगा आपका डिटेल्स को तो आपको बताना होगा। आपको अपना के वाई सी कंप्लीट कराने के लिए यहाँ पर आपको अपना लाइव फोटो दे देना है, एक सेल्फी, और आपका के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा। के वाई सी जैसे आपका कंप्लीट हो जाएगा, एजेंट आपको बोल देता है कि आपका के वाई सी कंप्लीट हो गया है, अभी आप क्लोज कर सकते हो। वीडियो के वाई सी क्लोज करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इसी तरह सा ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, please wait, do not press back और रिफ्रेश। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट करेगा एयरटेल thanks का एप्लीकेशन पे। के वाई सी कंप्लीट होने के बाद आपको दोबारा से एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद जो वॉलेट वाला जगह था ना वो हट जाएगा। अभी आपको सेविंग अकाउंट देखने के लिए मिलेगा, आपको सेविंग अकाउंट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद एयरटेल पेमेंट्स में का जो सेविंग अकाउंट है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। सेविंग अकाउंट में कितना बैलेंस होगा वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। आपका यू पी आई I D यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
व्यू अकाउंट पे क्लिक करके डिटेल्स देख सकती हो। डेबिट कार्ड जो, जो आपको मिला है वर्चुअल डेबिट कार्ड वो यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिलेगा। अभी तक मास्टर डेबिट कार्ड ही दिखने के लिए यहाँ पर मिल रहा है। जैसे ये रुपे या फिर वीजा का नया वाला डेबिट कार्ड आता है तो मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों आप अपना अकाउंट को एयरटेल thanks application के जरिए मैनेज कर सकती हो। और एक बार अपना के वाई सी कंप्लीट हो जाने के बाद जो भी आपका अकाउंट होता है वो लाइफ टाइम एक्सेस आप इजीली कर सकते हो। सो दोस्तों कुछ इसी तरह से आप Airtel Payment Bank में अपने लिए एक online zero balance bank account open कर सकती हो।